Very good morning. Last lecture में हम स्टडी कर रहे थे मैकेनिज्म ऑफ क्रॉप इम्प्रूवमेंट। तो लास्ट में वीडियो में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी, तो वो पार्ट मैं रिपीट कर देती हूँ। आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन की हम लोगों ने दो ड्रॉबैक बताई थी। पहली ड्रॉबैक क्या थी? Limited availability of desired character. भी जो आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन में जो हम अच्छी क्वालिटी के पेरेंट को सेलेक्ट कर रहे हैं, वो पेरेंट हमें मिलेंगे कहाँ? नेचर में मिलेंगे ना। तो वो नेचर में ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि वो डिज़ायर्ड कैरेक्टर दो अलग-अलग प्लांट में है, हमें किस में चाहिए? एक ही प्लांट में चाहिए। इसका मतलब आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन कभी भी नए ट्रेट को इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता है, ऐसे ट्रेट को हाइब्रिड में नहीं ला सकता है जो नेचर में एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता। और हमारे पास ऐसे करेक्टर बहुत कम अवेलेबल है। जैसे कि अब देख लो आपका कोरोना आ गया, तो क्या किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी में कोरोना का रेजिस्टेंट जीन है? नहीं, अभी तक हम इसको डिस्कवर नहीं कर पाए। हो सकता है आने वाले टाइम में रेजिस्टेंट जीन डेवलप हो जाए, तो फिर हम उसको क्या कर लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे। लेकिन फर्स्ट टाइम तो उसको क्या करना पड़ेगा, आर्टिफिशियली इंड्यूस कराना पड़ेगा। तो वो जो मेथड है जिसमें हम नए डिज़ायर्ड जीन को इंट्रोड्यूस कराएंगे जो नेचर में एग्जिस्ट नहीं करते हैं, वो मेथड कहलाता है बेटा म्यूटेशन ब्रीडिंग। तो म्यूटेशन ब्रीडिंग के जो स्कोप होते हैं वो आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन से क्या है, ज़्यादा है। इसको क्यों डेवलप किया गया? क्योंकि आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन के ड्रॉबैक आई। अब म्यूटेशन ब्रीडिंग क्या करता है बेटा, इसकी एडवांटेज क्या है? इसकी एडवांटेज ही यही है कि it introduce some new trait also, कुछ न्यू ट्रेट को भी क्या कर सकता है, इंट्रोड्यूस कर सकता है। यही इसकी एडवांटेज है बेटा। जैसे कि अगर हम बात करें सबसे पहले कि म्यूटेशन ब्रीडिंग है क्या, तो म्यूटेशन ब्रीडिंग एक्चुअल में बेटा दो वर्ड से मिलकर के बना है, म्यूटेशन प्लस ब्रीडिंग। ठीक है, तो इसमें हम सबसे पहले स्टडी करेंगे कि म्यूटेशन क्या है। म्यूटेशन क्या होता है? Sudden heritable change, sudden heritable change in genetic material या हेरिडिटरी मटेरियल। अब सडन मतलब अचानक से हो रहा है, हेरिटेबल चेंज मतलब ये चेंज ऐसा है जो जनरेशन आफ्टर जनरेशन इनहेरिट होता है, ट्रांसफ़र होता है। जेनेटिक मटेरियल में चेंज है इसलिए क्या होता है, इनहेरिट होता है। ठीक है, तो ये इसको हम ये भी कह सकते हैं अल्ट्रेशन इन डीएनए सीक्वेंस।
Sudden alteration in DNA sequence. Alteration का मतलब होता है चेंज, चेंज आ रहा है। चेंज किसमें आ रहा है? डीएनए के सीक्वेंस में। That means हम किसको चेंज कर रहे हैं? उस इंडिविजुअल के जेनेटिक मेकअप को चेंज कर रहे हैं, that means genotype को चेंज कर रहे हैं। और अगर जीनोटाइप में चेंज आता है तो किसमें भी चेंज आएगा? फिजिकल एक्सप्रेशन में, that means phenotype में। जो फिजिकल एक्सप्रेशन होता है, जैसे हमारा जो आई कलर है, हेयर कलर है, वो दिखाई देता है, जिसकी फिजिकल एग्जिस्टेंस है, वो होता है फिनोटाइपिक। लेकिन इसके लिए जेनेटिक मेकअप जो होता है उसको हम ऑब्जर्व नहीं कर सकते हैं, वो जेनेटिकली हमें मेथड से पता चलता है, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है कि म्यूटेशन कराई कैसे जाए? ये तो हमने बता दिया कि ये नए ट्रेट को ला करके दे देगा, तो म्यूटेशन कराई कैसे जाए? म्यूटेशन कराने के लिए हम कुछ एजेंट को यूज़ करते हैं जिनको हम कहेंगे म्यूटाजन। हम म्यूटाजन क्या हो सकते हैं? या तो फिजिकल म्यूटाजन हो सकते हैं या फिर केमिकल म्यूटाजन हो सकते हैं। फिजिकल म्यूटाजन में मोस्टली हम रेडिएशन से यूज़ करते हैं, जैसे कि alpha rays, beta rays, gamma rays, ठीक है, यूवी रेज। यूवी रेज ध्यान रखना, यूवी रेज जो होती हैं they are less penetrating, इसलिए माइक्रोब्स के लिए, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स के लिए ये ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं, यूकैरियोट के केस में इतना इफेक्टिव नहीं होती हैं, ठीक है। केमिकल म्यूटाजेंस का इफेक्ट ज़्यादा आता है। अब आता है म्यूटेंट वर्ड क्या होता है? एक म्यूटेंट वर्ड भी आता है। म्यूटेंट क्या होता है? जिस ऑर्गेनिज्म में हम म्यूटेशन करा रहे हैं, जिस ऑर्गेनिज्म में हम म्यूटेशन करा रहे हैं by the exposure of mutagen, वो क्या कहलाएगा? म्यूटेंट कहलाएगा। जब उसमें म्यूटेशन हो जाती है तब हम उस ऑर्गेनिज्म को क्या कहेंगे? म्यूटेंट कहेंगे कि उसमें म्यूटेशन हो चुकी है। अब होता क्या है, जो भी आपका डिजायर्ड प्लांट है, अब उसमें सारे यूजफुल ट्रेट तो है नहीं, कोई ना कोई ट्रेट ऐसा है जो उसमें नहीं है और हमें चाहिए, और नेचर में उस प्लांट की किसी भी वैरायटी में वो अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, उस प्लांट के ऊपर म्यूटाजन को एक्सपोज करेंगे। अब म्यूटाजन को एक्सपोज करेंगे तो अलग-अलग टाइप के म्यूटेंट बनेंगे, किसी में कोई म्यूटेशन होगी है, किसी में कोई, तो उसमें से हम उस प्लांट को सेलेक्ट कर लेंगे जिसमें डिजायर्ड म्यूटेशन आई है, आ गई। फिर हम इस प्लांट को या तो टिश्यू कल्चर की हेल्प से मल्टीप्लाई कर सकते हैं किसकी हेल्प से? टिश्यू कल्चर की हेल्प से, या फिर इसको हम ब्रीडिंग प्रोग्राम में यूज़ कर सकते हैं। ब्रीडिंग प्रोग्राम में कैसे? एक प्लांट हम सेलेक्ट कर ले हाई यील्ड वाला, हाई यील्ड तो चाहिए ही चाहिए, और उसकी ब्रीडिंग किसके साथ करा दें? इसके साथ करा दें। तो ये मेथड क्या कहलाएगा? म्यूटेशन ब्रीडिंग। म्यूटेशन के साथ हमने ब्रीडिंग यूज़ कर लिया, ठीक है। अब आते हैं इसकी दूसरे ड्रॉबैक के बारे में। ये तो प्रॉब्लम सॉल्व होगी, जो ट्रेट हमारे पास नेचर में एग्जिस्ट नहीं कर रहे थे उनको भी हम किससे बना सकते हैं? म्यूटेशन से। कोई गारंटी तो नहीं है क्योंकि म्यूटेंट बनने के चांसेस बहुत कम होते हैं और डिजायर्ड म्यूटेंट बने उसके चांसेस और भी ज़्यादा कम होते हैं, ठीक है, लेकिन मिल सकते हैं। अब आ जाओ आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन की एक और ड्रॉबैक थी कि in addition to desired character undesired character also combine, क्योंकि यहाँ पर तो हम ब्रीडिंग करा रहे हैं तो उसमें डिजायर्ड कैरेक्टर के कॉम्बिनेशंस के साथ साथ दूसरे अनडिजायर्ड कैरेक्टर भी कंबाइन हो जाते हैं। अब हमें तो सिर्फ डिजायर्ड चाहिए, अनडिजायर्ड चाहिए नहीं। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है? जेनेटिक इंजीनियरिंग, या इसी को हम आरडीएनए टेक्नोलॉजी भी कहते हैं। अब इस टेक्नोलॉजी से जो प्लांट हमें मिलेंगे उनको हम बोलेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट। शॉर्ट में हम यूज़ करते हैं GMO, that means genetically modified organism, या फिर हम उनको बोलेंगे ट्रांसजेनिक प्लांट। क्या बोलेंगे? Transgenic plant. अब क्वेश्चन आता है कि इनको बनाया कैसे जाए, तो हम क्या करेंगे बेटा, ये आपका वो प्लांट है जिसमें आपको कोई डिजायर्ड जीन ट्रांसफ़र करना है, कोई ना कोई तो डिजायर्ड जीन इसमें भी है, लेकिन वो डिजायर्ड जीन आपका इस प्लांट की वैरायटी में नहीं है। अगर इस प्लांट की किसी वैरायटी में होता तो हम आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन करा दे करा देते, जेनेटिक इंजीनियरिंग हमें कराने की ज़रूरत ही नहीं थी। प्रॉब्लम क्या है कि वो उसकी स्पीसीज में प्रेजेंट नहीं है। अब मान लो ये मस्टर्ड प्लांट है तो वो किसी भी मस्टर्ड प्लांट में वो डिजायर्ड कैरेक्टर है ही नहीं। अब मान लो किसमें है, मान लो हम कह दें कि एक बैक्टीरिया में है। अब बैक्टीरिया की हम प्लांट के साथ तो ब्रीडिंग तो करा नहीं सकते, तो उस केस में हम क्या यूज़ करेंगे? जेनेटिक इंजीनियरिंग। हम क्या करेंगे, बैक्टीरिया के डीएनए को, टोटल डीएनए को निकाल लेंगे, या जो भी इसका जेनेटिक मटेरियल है टोटल जीनोम को हम बाहर निकाल लेंगे। टोटल जीनोम में से हम उस जीन को आइडेंटिफाई करेंगे जो उस डिजायर्ड कैरेक्टर के लिए कोड करते हैं, ठीक है, उस पर्टिकुलर जीन को आइडेंटिफाई करेंगे जो उस डिजायर्ड कैरेक्टर के लिए कोड करते हैं।
फिर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की हेल्प से, रेस्ट्रिक्शन का मतलब ही क्या है कि वो एक स्पेसिफिक जगह पे कट लगाएँगे, उसकी हेल्प से हम इसके डीएनए में कट लगाते हैं और इस डिजायर्ड जीन को बाहर निकाल लेते हैं। फिर हम इस डिजायर्ड जीन को हमारे होस्ट प्लांट में इंसर्ट करेंगे, लेकिन ये डायरेक्टली तो इंसर्ट हो नहीं सकता है। इसको इंसर्ट करने के लिए हमें क्या चाहिए? वेक्टर चाहिए। वेक्टर मतलब कोई कैरियर, ये भी क्या होता है? सर्कुलर डीएनए ही होता है, ठीक है। तो ये चीज़ थी इसके बारे में। अब आते हैं एग्जाम्पल। जेनेटिक इंजीनियरिंग से मोस्ट कॉमन जो एग्जाम्पल आता है वो आता है बेटा बीटी कॉटन का। इसका मतलब यहाँ पे जो कॉटन प्लांट है वो कैसे है? ट्रांसजेनिक प्लांट है। ट्रांसजेनिक क्यों है? क्योंकि इसके पास ये जो बीटी जीन है, एक्चुअल में बीटी जीन बीटी टॉक्सिन के लिए कोड करता है, जो इस प्लांट को इंसेक्ट के रेजिस्टेंट बनाता है। एक स्पेसिफिक इंसेक्ट के लिए क्या बना देगा? रेजिस्टेंट, कि मतलब वो इंसेक्ट इस प्लांट को अफेक्ट नहीं कर पाएगा। हम ये नहीं कह रहे कि इस प्लांट पे अटैक नहीं करेगा बेटा, रेजिस्टेंट का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है कि वो इस प्लांट पे अटैक नहीं करेगा। अटैक तो कर सकता है लेकिन इसको अफेक्ट नहीं कर पाएगा। क्या नहीं कर पाएगा? अफेक्ट नहीं कर पाएगा। अब ये जो बीटी टॉक्सिन का जीन है ये कहाँ से लिया गया है? एक बैक्टीरिया से लिया गया है और उस बैक्टीरिया का नाम है बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस। इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ध्यान से देखना। क्या नाम है? बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस, ठीक है। इसी के नाम से इसका क्या नाम पड़ा है? बीटी, बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस। हमने क्या करना है? बैक्टीरिया का जीन हम किस में डाल रहे हैं? प्लांट में डाल रहे हैं। तो ये मेथड स्पीसीज बैरियर को कौन तोड़ सकता है? जेनेटिक इंजीनियरिंग। तो ये इसका एग्जाम्पल था। दूसरे एग्जाम्पल है म्यूटेशन ब्रीडिंग। तो म्यूटेशन ब्रीडिंग किस में कराई गई वो मैं आपको बता देती हूँ। एक्चुअल में Norman E Borlaug, green revolution का जिसको हम जनक कहते हैं, ठीक है, नॉर्मन ई बोरलॉग ने 1963 में मैक्सिकन वैरायटी ऑफ वीट को प्रोड्यूस किया, जो कि काफ़ी बेनिफिशियल थी, मैक्सिकन वैरायटी ऑफ वीट। लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम क्या थी कि इसके जो वीट के ग्रेन थे वो रेड कलर के थे, रेड ग्रेन थे। तो किसी भी किन्हीं भी लोगों ने इसको प्रेफर नहीं किया कि रेड चपाती हम खाएँ तो क्या हम प्रेफर करेंगे? नहीं। तो इसको तब तक प्रेफर नहीं किया जब तक हमने इस प्लांट में म्यूटेशन नहीं करा दी। किसकी हेल्प से? गामा रेडिएशंस की हेल्प से, और इनको रेड ग्रेन की बजाय एम्बर ग्रेन में कन्वर्ट नहीं कर दिया।
किसमें कन्वर्ट नहीं कर दिया है? एम्बर ग्रेन्ड में। और ये किसने किया है? एम एस स्वामीनाथन ने, जिसको हम Indian father of green revolution कहते हैं, ठीक है। जब तक उसने इसको एम्बर ग्रेन्ड में कन्वर्ट नहीं किया तब तक हमने इसको एक्सेप्ट नहीं किया। तो ये तो था हमारा कल वाला पार्ट। अब हम देखते हैं नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं, क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना, अभी तक हम लगभग लगभग 200 जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स को बना चुके हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप वेराइटीज़ हैं उनको हम डेवलप कर चुके हैं। अब हम आते हैं क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट। अब देखो, क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट के अंदर मेनली क्या आती है? क्रॉप प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस आती है। अब एग्रीकल्चर के लिए हम कैसी प्रैक्टिसेस यूज़ करेंगे वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, आपकी कितनी कैपेसिटी है इनपुट डालने की। जैसे कि जो बड़े-बड़े ज़मींदार होते हैं वो तो एडवांस टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, आम किसान होता है वो इतनी टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं करता है तो उसको बेनिफिट भी क्या मिलते हैं, कम। तो इसका मतलब different types of production practices are carried out, लेकिन फार्मर की जो परचेजिंग कैपेसिटी है for input, it will decide cropping system and production practices, कि हम कौन सा क्रॉपिंग सिस्टम यूज़ करेंगे और क्या हमारी प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस होंगी। ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? हमारे इनपुट के ऊपर डिपेंड करता है कि हम कितना इनपुट इसमें डाल सकते हैं। इसके बेसिस पर हम एग्रीकल्चर को तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। नो कॉस्ट प्रोडक्शन, जिसमें हमें कोई कॉस्ट ना लगानी पड़े, low cost production and high cost production, ठीक है। अब क्रॉप प्रोडक्शन जो मैनेजमेंट है उसके बेसिकली तीन कंपोनेंट होते हैं। जो इनपुट हमें डालने होते हैं बेसिकली तीन कंपोनेंट होते हैं। एक तो होता है nutrient management, irrigation and cropping pattern, कि हम न्यूट्रिएंट को कैसे मैनेज करें, ये तो बहुत ज़रूरी है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। प्रॉपर इरिगेशन कैसे की जाए, कौन सा क्रॉपिंग पैटर्न यूज़ किया जाए, तो ये सारी चीज़ें किसके अंदर आती हैं, क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट में। इसमें हम सबसे पहले लेते हैं न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। अब सबसे पहली चीज़ तो प्लांट को न्यूट्रिएंट क्यों चाहिए? अपनी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। किसके लिए चाहिए? ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए, रिपेयरिंग के लिए क्या चाहिए? न्यूट्रिएंट्स चाहिए। अब दूसरा क्वेश्चन आता है न्यूट्रिएंट मिलेंगे कहाँ से? तो न्यूट्रिएंट कहाँ से मिलेंगे बेटा? या तो एयर से, या वाटर से, या सॉइल से, ठीक है।
अभी तक जितने भी न्यूट्रिएंट्स हमें मिले हैं उनमें से 16 न्यूट्रिएंट को हम एसेंशियल न्यूट्रिएंट की कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। क्यों और कारण क्या है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले तो देखो हमने क्या कहा, रिसोर्स का काम कौन-कौन करता है, एयर भी कर सकती है, वाटर भी कर सकता है और सोइल भी। एयर हमें टू न्यूट्रिएंट्स को सप्लाई करती है, प्लांट की, हमें नहीं प्लांट्स को। कितने न्यूट्रिएंट सप्लाई करती है? दो टाइप के न्यूट्रिएंट, कौन-कौन से? Carbon and oxygen. Air दो टाइप के न्यूट्रिएंट सप्लाई करती है, कौन-कौन से बेटा? Carbon and oxygen. Water one type का न्यूट्रिएंट सप्लाई करती है, वन न्यूट्रिएंट, कौन सा? हाइड्रोजन। कौन सा बेटा? हाइड्रोजन। और सोइल की अगर हम बात करें तो थर्टीन न्यूट्रिएंट सप्लाई करती है। कितने न्यूट्रिएंट? थर्टीन। तो टोटल कितने हो गए हमारे पास? सिक्सटीन न्यूट्रिएंट ऐसे हो गए हैं which are found essential. ठीक है, that means वो प्लांट की ग्रोथ, डेवलपमेंट, उसकी रिपेयरिंग, उसकी फंक्शनिंग, उसके रिप्रोडक्शन के लिए चाहिए। और अगर प्लांट में उन न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी होगी तो प्लांट में डेफिशिएंसी सिम्टम्स आएँगे। तो ये ज़रूरी हो जाता है कि अगर हम चाहते हैं कि प्लांट की प्रोडक्टिविटी ज़्यादा आए, सोइल, तो इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि सोइल को हम इन न्यूट्रिएंट्स में रिच रखें। ठीक है, तो एक बार हम स्टडी कर लेते हैं सोइल हमें कौन-कौन से न्यूट्रिएंट देती है। तो सोइल जो हमें न्यूट्रिएंट देती है उनको हम दो कैटेगरी में कैटेगराइज करते हैं। एक तरफ हम लेके चलेंगे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स और दूसरी तरफ हम लेंगे micro nutrients. Macro nutrients six in number होते हैं और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स सेवन इन नंबर होते हैं। तो टोटल कितना हो गया बेटा? थर्टीन हो गया। ठीक है, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स को मैक्रो न्यूट्रिएंट्स क्यों कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है difference, because they are required in large quantity, क्योंकि ये लार्ज क्वांटिटी में चाहिए। कितनी लार्ज क्वांटिटी में? वन मिलीग्राम पर ग्राम ऑफ ड्राई मैटर, इससे ज़्यादा चाहिए। एक ग्राम ड्राई मैटर में वन मिलीग्राम से ज़्यादा होना चाहिए, इतनी तो लगभग लगभग अमाउंट होनी चाहिए। ठीक है, और अगर इनकी रिक्वायरमेंट लो क्वांटिटी में हो, लो मतलब कितनी, लेस देन वन मिलीग्राम पर ग्राम, इससे कम क्वांटिटी में अगर रिक्वायर्ड हो तो हम क्या बोलेंगे, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। ठीक है, अब ये ज़्यादा क्वांटिटी में क्यों चाहिए, इसका कारण क्या है, because they take part in बिल्डिंग प्लांट बॉडी, ये प्लांट बॉडी को बिल्डअप करने में चाहिए होते हैं। अब माइक्रोन्यूट्रिएंट्स तो कम क्वांटिटी में चाहिए, तो ये प्लांट बॉडी को बिल्डअप करने में तो इनका कोई रोल नहीं है, लेकिन फिर ये क्या रोल करते हैं, कम कंसंट्रेशन में ज़रूर है, लेकिन they have role in enzyme activity. इनका एंजाइम एक्टिविटी में रोल होता है, जैसे कई सारे एंजाइम्स के लिए एक्टिवेटर का काम करते हैं, ठीक है, या फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट में भी इन्वॉल्व होते हैं। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होती है जो इलेक्ट्रॉन को ट्रांसपोर्ट करेगी और उसके बाद जो एनर्जी है उसको एटीपी की फॉर्म में कन्वर्ट करेगी, ठीक है, जबकि इसका इस तरीके का कोई भी रोल नहीं होता है। अब आता है मेन एग्जाम्पल जो आपको याद होने चाहिए। तो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में एक तो आप याद रखना बेटा एनपीके। एनपीके खाद जो है वो कॉमनली खेतों में यूज़ की जाती है। आप फार्मर से पूछोगे ना तो वो एनपीके खाद को यूज़ करते हैं। एन से नाइट्रोजन, पी से फॉस्फोरस, के से पोटेशियम, क्योंकि ये ऐसे न्यूट्रिएंट है जिसमें ज़्यादातर सोइल डेफिशिएंट होती है, क्योंकि ये बहुत लार्ज क्वांटिटी में चाहिए होते हैं। तो तीन तो ये हो गए नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम। इसके अलावा कैल्शियम, मैग्नीशियम एंड सल्फर। जैसे हम कैलमैक की टैबलेट लेते हैं ना बेटा, तो कैल्शियम और मैग्नीशियम वैसे ही प्लांट के लिए भी लार्ज क्वांटिटी में चाहिए होता है। और छठा क्या हो गया आपका सल्फर। ये आपको छः के छः नाम याद रखने हैं। जबकि माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में क्या क्या आता है, iron, manganese, boron, zinc, copper, molybdenum and chlorine. क्या जाएगा, क्लोरीन। कितने हो गए, सेवन हो गए। तो सिक्स आते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट्स एंड सेवन आते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। तो ये आपको अच्छे से रिवाइज करना है। ये आज का हमारा टॉपिक था। नेक्स्ट टॉपिक में हम पढ़ेंगे mode of intake of soil nutrient. Soil nutrient को प्लांट कैसे इंटेक करेगा वो हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। Thank you बेटा।